Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। ST XAVIER'S COLLEGE RANCHI intermediate का जो है फॉर्म अवेलेबल हो गया, समझ लीजिए कब से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, तो आफ्टर your result यहाँ पर जो है आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। यहाँ पर जो है इन्होंने प्रोस्पेक्टस रिलीज कर दी है, मैंने एक्सप्लेन किया है, लिंक नीचे वीडियो मैंने दे रखी है, अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। सारे सा-, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मैंने उस पर दिया है, कौन एलिजिबल है कौन नहीं, एलिजिबिलिटी क्या है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होते हैं, सब कुछ बतला दिया है, ठीक है। तो इस वीडियो में क्या बात करने वाले हैं तो बतलाऊंगा इसमें DOCUMENTS कौन-कौन से ज़रूरत पड़ेंगे आपको एडमिशन लेने के लिए, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिट करने होते हैं, कैसा एडमिशन हो रहा है तो बतला दूं। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं हो रहे हैं, एंट्रेंस एग्जामिनेशन इस साल नहीं होंगे, आपके मेरिट के बेसिस में यहाँ पर एडमिशन मिलेगा। लास्ट ईयर की मेरिट मैंने बता रखी है कितना यहाँ पर एडमिशन होता है, कितना यहाँ पर जाता है, ठीक है। हो सकता है इस बार जो है रिजल्ट थोड़ा चेंज हुआ हो, यहाँ पर मार्किंग पैटर्न थोड़ी चेंज हुई है जहाँ तक मुझे पता है, तो हो सकता है थोड़ा कम देखने को मिले, पर जो है अगर आप पॉसिबल हो तो मार्क्स भी बतला सकते हैं कमेंट में, उससे मुझे एक आइडिया हो जाएगा कितना यहाँ पर जाने वाला है आपको, ठीक है। यहाँ पर मैंने स्ट्रीम, अगर हो सकता है किसी स्ट्रीम में आप अप्लाई कर रहे हैं तो वो भी बतला दीजिएगा, जिससे एक पता चल जाएगा कि यहाँ पर जो है कितना इस साल कटअप जाने वाला है। कौन कौन से सर्टिफिकेट चाहिए तो देखिए स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जो है आपको यहाँ पर ओरिजिनल यहाँ पर सबमिट करनी पड़ेगी, कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको ओरिजिनल सबमिट करनी पड़ेगी, एडमिट कार्ड जो है जेरोक्स और मार्कशीट आपकी जेरोक्स, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये जो है सारे जितने भी सर्टिफिकेट देख रहे हैं आप यहाँ पर जो है स्कूल आपको प्रोवाइड करेगी। माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी स्कूल देती है आपको यहाँ पर, और प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी स्कूल देती है। कास्ट सर्टिफिकेट जो है ये आपको बनवाना होगा, आप किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हैं यहाँ पर जो है आप कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिए अगर आपके पास नहीं है तो। कास्ट सर्टिफिकेट में कौन कौन से यहाँ पर है कास्ट तो बता दूँ, S T S C, backward caste one, backward caste two आपके जो है यहाँ पर आप अगर इन कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर दे सकते हैं सर्टिफिकेट। बैप्टिज्म सर्टिफिकेट क्या होता है तो बतला दूं, क्रिश्चियन स्टूडेंट के लिए बैप्टिज्म सर्टिफिकेट है, ये आपको देना होगा इन केस आप क्लेम करना चाहते हैं कि आप जो है क्रिश्चियन है और क्रिश्चियन कोटा से एडमिशन लेना चाहते हैं, उस टाइम आपको ज़रूरत पड़ने वाली है इसकी। आधार कार्ड आपको अपना देना होगा यहाँ पर जेरोक्स, ठीक है। जेरोक्स किसकी किसकी लगेगी फिर से एक बार देख लीजिए, स्क्रीनशॉट हो तो पॉसिबल ले लीजिए। ये सारे DOCUMENTS आपके एडमिशन के टाइम पर यहाँ पर लगने वाले हैं, यानी इसको सबमिट करना होगा आपको, तभी आपको एडमिशन मिलेगा। नीचे क्या दिखा हुआ है देखिए, नोट्स क्या है, kindly keep all original certificate read which are required in the time of admission for verification, failing this you will be disqualified for the admission in intermediate section। यानी कि आप जो है यहाँ नहीं दे पाते या आप यहाँ प्रोवाइड नहीं कर पाते तो आपको जो है यहाँ डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। काफ़ी बार होता है स्कूल जो है सर्टिफिकेट इशू नहीं करती, जैसे कि मुझे जहाँ तक पता है कई बार होता है स्कूल में जो है सीबीएसई वाले स्कूल में यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट नहीं आ पाते कुछ, तो ऐसे में क्या है तो बदला दूँ, ऐसे केस में जो है यहाँ पर आपको फाइन पे करना पड़ता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। और जो है कुछ सर्टिफिकेट आपके पास नहीं होते कास्ट सर्टिफिकेट वाले नए वाले, तो क्या करिएगा तो बतला दूं यहाँ पर जो है आप ओल्ड वाले से भी यहाँ पर कर सकते हैं, बाद में आपको यहाँ पर प्रूफ देना होता है, ठीक है। तो यहाँ बाद में देने से चल जाएगा। फी बतला दूं, fee structure क्या है इस साल की, कितने में एडमिशन मिलने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो देखिए फर्स्ट ईयर की फ़ी है ये, कितनी फ़ी है तो देखिए यहाँ पर बता दूँ, जनरल्स के लिए सबसे पहले बात कर लेते हैं, आईए में फ़ी जो है वो इक्कीस हज़ार रुपये है।
अप्रॉक्स फ़ी बताई गई है। यहाँ पर हो सकता है ज्योग्राफी वाले जैसे ज्योग्राफी लेना चाहते हैं कोई, तो यहाँ पर जो है छः सौ रुपये एक्स्ट्रा पे करना होता है। क्यों? तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, उसमें प्रैक्टिकल चार्जेस आती हैं। एस टी एस सी के लिए यहाँ पर जो है दो हज़ार रुपये पे करना होगा। जनरल स्टूडेंट के लिए बतला दूँ ICOM में कितनी है, तो सेम आपको फ़ी देखने को मिलेगी इक्कीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये एस टी एस सी के लिए। और जो है I S C की बात करें तो I S C में general B C one backward class two यहाँ पर कितना है अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये आपको पे करने हैं। और जो है आप अगर अदर कास्ट से बिलोंग करते हैं एस टी एस सी से, तो यहाँ पर जो है चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको पे करना होगा। यहाँ पर देखिए फ़ी जो है बोला जा रहा है साल में एक बार ली जाएगी। काफ़ी कंफ्यूजन होता है फ़ी से रिलेटेड, तो बतला दूँ फ़ी बस एक बार पेमेंट करना होता है यहाँ पर, उसके बाद एक बार भी फ़ी आपसे नहीं मांगी जाती, नेक्स्ट ईयर फिर आपको पे करना होगा। यहाँ पर कुछ भी चार्जेस नहीं है, मंथली चार्जेस वगैरह कुछ नहीं है, ठीक है। और इसमें सिर्फ ट्यूशन फ़ी आपकी इंक्लूड की जा रही है, बिल्डिंग फ़ी ये सब हॉस्टल चार्जेस यहाँ इंक्लूड नहीं किए जा रहे। ये भी कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ इन बातों को। यहाँ पर क्या बताया गया है देखिए, arts who intend to take mathematics, यहाँ पर एक हज़ार रुपये आपको पे करना होगा, जैसा कि मैंने पहले वाले वीडियो में बतलाया, एक हज़ार रुपये पे करना होता है। कॉमर्स जो लेना चाहते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ जैसे एंटरप्रेन्योरशिप लेना चाहते हैं मैथमेटिक्स यहाँ पर तो सिक्स पेपर, तो उनको भी एक हज़ार रुपये पे करना होगा। तो ये डिटेल्स आपको बतला दी गई हैं, होप आपको समझ में आ गया हो। कुछ भी कमेंट हो तो ज़रूर बताइए, और बतला दूँ फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा वीडियोज़ क्यों मैं कर रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों को पता नहीं चल पाता फॉर्म यहाँ पर आ गई है और जो है फॉर्म वो भर नहीं पाते, फिर जो है काफ़ी प्रॉब्लम होती है एडमिशन वगैरह में। तो होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.